अस्सलाम वालेकुम six class how are you are you fine जी बच्चों, आज हम लोगों ने history का, तारीख़ का हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं। हमारे लॉन्ग क्वेश्चन तफसीली सवालात इसके कंप्लीट हो गए हैं। शॉर्ट क्वेश्चन मुख्तसर सवालात देखें। पहला सवाल आप लोगों ने करना है, वादी सिंध की तहज़ीब कहाँ वाक़ है? इसका आंसर देखें, वादी सिंध की तहज़ीब दरिया सिंध के मगरिब में मोहनजोदड़ो, सिंध और पंजाब में दरिया रावी के किनारे हड़प्पा ज़िला साहिवाल में आबाद थी। पाकिस्तान और मगरबी भारत में इस तहज़ीब के करीबन पंद्रह सौ अजाफी आसार और बस्तियाँ दरियाफ़्त हो चुकी हैं। ये सवाल नंबर एक का जवाब है। सेकंड क्वेश्चन है, वादी सिंध की तहज़ीब के अहम शहरों के नाम लिखें। अहम शहरों के नाम है मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, कोट डीजी, मेहरगढ़, पैरक एंड सखर। ये सिक्स गाँव हैं, सॉरी सिक्स हैं तहज़ीब अहम शहर वादी सिंध की, ये उनके नाम हैं। इसके बाद तीसरा सवाल है, वादी सिंध में लोगों का अहम पेशा क्या था? वादी सिंध में लोगों का अहम पेशा ज़राअत था। लोग दरियाओं के किनारों खेती बाड़ी करते थे। काश्तकारी के लिए लोग दरियाओं पर पुश्ते बनाकर पानी रोक लेते थे। ये सवाल नंबर तीन मुख्तसर का जवाब है। आज आप लोगों ने तीन ही सवाल करने हैं, इनके आंसर यहाँ से देख के आप लोगों ने लिखने हैं होमवर्क में। यही तीन सवाल आप लोगों ने होमवर्क में लिखने हैं। इसके साथ ही इसके एम सी क्यूज़ देखें। पेज नंबर दस पे मुख्तसर सॉरी ये एम सी क्यूज़ हैं। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाए। वादी सिंध में कौन सा शहर मरकज़ी मुकाम का दर्जा रखता है? मोहनजोदड़ो। वादी सिंध की तहज़ीब के लोगों की अक्सरियत किस पेशा से ताल्लुक़ रखती है? ज़राअत से। अलिफ पर टिक करें। वादी सिंध की तहज़ीब को किसने तबाह किया? आर्याओं ने। वादी सिंध में कौन सा जानवर तहज़ीब का निशान समझा जाता था? बैल। वादी सिंध के लोग किस किस्म के थे? मुहज़्ज़ब लोग थे। ये हैं एम सी क्यूज़। और इसके साथ आप लोग देखें कालम कालम अलिफ को कालम बे से मिलाना है। वादी सिंध के लोग बैल को बार बरदारी के लिए इस्तेमाल करते थे। वादी सिंध में गंदे पानी की निकासी का वादी सिंध की ज़मीन ज़रहेज़ थी। वादी सिंध के लोग पुरअमन ज़िंदगी बसर करते थे। वादी सिंध में औज़ार कांसी से तैयार किए जाते थे और एंड पे वादी सिंध में गंदे पानी की निकासी का उम्दा इंतज़ाम था। ठीक है, ये कालम अलिफ को कालम बे से मिलाना है। ये आप लोगों ने एक्सरसाइज याद करनी है। शॉर्ट क्वेश्चन जो तीन करवाए हैं वो आप लोगों ने होमवर्क में लिखने हैं। इनके आंसर आप लोगों ने यहाँ से देख के ही लिखने हैं होमवर्क में। बाकी आप लोगों ने इसके साथ इसे याद भी करना है। ठीक है।